नमस्कार MP2 में आपका स्वागत है मैं हूँ मुहिनी सीजर डिलेवरी के विरोध में गोलपाड़ा मंदिर के भक्त मुहिम चला रहे हैं इसी के तहट मुख्य चिकिस्सा स्वास्त अधिकारी को दिये गए ग्यापन पर हुई कारेवाई को देखने जाएंगे मंदिर के सेवक जगवीर दास एवं समीती के सदस से ग्वालियर के संकट मोचन हनुमान बालाजी मंदिर गोलपाड़ा के भक्तों द्वारा प्राकृतिक रूप से प्रसव सुनिशित कराने के लिए जो मुहिम चलाई जा रही है जिसके तहट सबसे पहले मुख्य चिकिस्सा स्वास्त अधिकारी को ग्यापन दिया गया उसके पश्षा शहर के जन प्रतिनिधियों सांसद विधायकों को ग्यापन दिया गया उसके पश्षा भारत के सभी सांसदों को कमिशनर के माध्यम से ग्यापन दिया गया भक्तों द्वारा फूलबाग गेट पर धरना भी दिया गया और क्रिशी मंत्री नरेन सिंग तॉमर को ग्यापन दिया गया। कोरोना महामारी की दूसरी लहर के कारण भक्तगन शांत रहे। अब पुना वहा इस मुहीम को जारी रखेंगे। करेंगे। इसके लिए मंगलवार 15 जून को 12 बजे सेवक जग्बीर दास के साथ भक्तगन मुखे चिकिस्सवास अधिकारी के कारेले मोती महल पर पहुँचेंगे। जग्बीर दास का बार बार कहना है कि जब इश्वन ने महिलाओं को प्राकृतिक रूप से प्रसव हेतु अंग दिये हैं फिर पेट क्यों फाड़े जा रहे हैं। भारत की महिला शक्ती को शारीरिक रूप से कमजोर क्यों किया जा रहा है। इस मंदिर के दर्सनार थी और भक्तगान आए दिन यहां मुझे अबगत कराते हैं कि हम शामान प्रसव से प्राकृतिक रूप से प्राकृतिक अंगों से पैदा हुए और हमारे बच्चे पेट फाड़ के पैदा हो रहे हैं। कल को हमारी पत्नी गात 40 सालवाद 45 सालवाद आखिर क्या होगा जब वो किसी बीमारी से ग्रिशित होंगी तब उनके यह टाके उनका यह पेट किस तरह उन्हें परिशान करेगा और वो अलप आयू में आ जाएंगे। तो जब मैंने इस ओर ध्यान दिया तो लगा कि यह मानव हित के लिए जन हित के लिए और पिरकिरती अबुद्ध हो रही है। तो जिम्मेदार लोगों तक पहुचाने के लिए सबसे पहले मैंने गवालियर के मुख्य चकित्सा अधिकारी स्वास्ता अधिकारी को ग्यापन दिया और उनसे कहा कि आप शहर में देखिए किस तरह सीजर डिलेवरी हो रही है। उसके पश्चात मैंने सहर के मानी सांसद मोदे सभी विधायक को ग्यापन दिया और उनसे कहा कि आप देखिए और आप अपने इस तरह पर इस मुद्ध को उठाइए। यह प्रकृति के साथ तो खिलवाड होई रहा है बागी देश की राष्ट की महलाओं के साथ भी खिलवाड हो रहा है। उसके पश्चात मैंने फूलवाग पर भक्तों के साथ धरना दिया। धरने के साथ ही समापन पर केंद्री किरसी मंत्री माननी नरेंसिंग तौमर जी को ग्यापन दिया। उसके पश्चात मैंने 543 सांशदों के नाम माननी कमिशनर महोदे को ग्यापन दिया। और सभी ने मुझसे यह कहा कि यह बास्तम में सही है। जब मैं पूचता हूँ कि हम और आप कैसे पैदा हुए तो वह कहते हैं सामाणमे तरीके से प्रकृतिक तरीके से। फिर मैं पूछता हूँ आपके बच्चे और आपके नाती कैसे पेदा हो रहे हैं तो वो एकदम चौक जाते हैं कहते हैं हाँ निश्य दूरूप से यह वो सीजर डिलेवरी से हो रहे हैं तो मेरा अब कहना है कि सारे ग्यापन देने के पश्चात हम गवालियर में 15 तारीक को CM से पर बिस्तरित कारक्रम गोशित करेंगे भक्तों के साथ दर्सनार्तियों के साथ बैठक करके जैवाला जी हो मरी दुर्ण गरम गश्चात हम टके जैटे शुगा मॉझ से उझ्छात हम गवालेदा जीजए बोल सचे दरवार जीजए जीजए बोल सचे दरवार जीजए जीजए बोल सचे दरवार जीजए हमारी अपडेट खबरें देखने के लिए यूटूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दमाना न भूलें हमारी अपडेट खबरें देखने के लिए यूटूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दमाना न भूलें झाल हमारे चैनल को दमाना न भूले चैनल को दमाना न भूलें